Sankalp Study hub इस प्लेटफॉर्म पर सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज के इस विशेष टॉपिक में हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसी शख्सियत की जिस पर बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। और उस शख्सियत का नाम क्या है? उस शख्सियत का नाम है महात्मा गांधी, ठीक है। तो बहुत सारे प्रश्न महात्मा गांधी से बनते रहे हैं। आज की इस क्लास में पूरी तरीके से हम बात करेंगे केवल गांधी जी पे बनने वाले प्रश्नों पर, चाहे वो पुलिस में हो चाहे एसएससी पे हो। और वीडियो कुछ लोग बच्चे बता रहे थे कि वीडियो सर एक नॉर्मल हो, तो प्रयास ये रहेगा हमारा कि कम समय में हम बहुत बेहतर बात करें और वही बात कर सकें जो पुलिस के एग्ज़ाम या अन्य एग्ज़ामों के अंतर्गत में जो गांधी जी से संबंधित प्रश्न रहे हैं, ठीक। सबसे पहले बात करते हैं क्या क्या प्रश्न आपसे पूछे आ सकेंगे। सबसे पहला प्रश्न ये है, ठीक, जन्म पूछी जाती है और मृत्यु पूछी जाती है। जन्म पूछी जाती है मृत्यु, है ना। तो जन्म में क्या है ना, जन्म में सबसे पहली चीज़ तो आपको यह समझना है कि 2 अक्टूबर, ठीक है, 2 अक्टूबर और अठारह सौ उनहत्तर जन्म कहाँ हुआ था? पोरबंदर में हुआ था, ठीक है। इस जन्म को संयुक्त राष्ट्र संघ ने मनाने की बात की है कि आज की डेट में अगर हम बात करें तो ये अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मान्यता है। इसके संयुक्त राष्ट्र संघ ने कहा कि गांधी जी का जो जन्मदिन है वो हम इस रूप में मनाएंगे। मृत्यु की बात कर रहे हैं तो मृत्यु पे बात हो रही है 30 जनवरी 1948 को हुई है। और इस दिन अगर बात चर्चा होती है आपसे कि इस दिन कौन सा मनाया जाता है, तो ये होता है शहीद दिवस, ठीक है, शहीद दिवस मनाते हैं। तो पहली चीज़ तो ये समझिए कि जन्म और मृत्यु से संबंधित ये है। किसी चीज़ को पढ़ना अगर आपको है तो उस चीज़ को तोड़िए, छोटे छोटे हिस्से में जब आप तोड़ते हैं तो वो कई सारी चीज़ें आपके बिल्कुल क्लियर हो जाती हैं, नहीं तो आप लगा नहीं पाएंगे, है ना। अब सबसे पहली चीज़ तो ये है कि गांधी जी के जन्म और मृत्यु की हम बात कर रहे हैं, ठीक। और क्या प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं? अगला प्रश्न आपसे पूछेंगे कि डेट याद रखिएगा गांधी जी से, और इसी डेट के आसपास में गांधी जी से सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक। एक तो डेट अठारह सौ उनहत्तर रही है, उन्नीस सौ अड़तालीस रही है। क्या क्या डेटें आपसे पूछी जा सकती हैं, इसको समझना थोड़ा सा। अठारह सौ तिरानवे पूछी जा सकती है, उन्नीस सौ पंद्रह पूछी जाएगी, उन्नीस सौ सोलह पूछी जाएगी, उन्नीस सौ सत्रह पूछी जाएगी, उन्नीस सौ अट्ठारह पूछी जाएगी, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ इकतीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ बयालीस और उन्नीस सौ अड़तालीस, ठीक। कुछ डेटें ऐसी रही हैं और उन्हीं के डेटों के आसपास हम लोग गांधी जी से संबंधित बात करेंगे कि क्या-क्या हो सकता है, फिर हम लोग बात करते रहें। सबसे पहला प्रश्न ये है कि बात करते हैं अठारह सौ तिरानवे में क्या हुआ। अठारह सौ तिरानवे में, है ना, एक सेठ हैं और उनका नाम है अब्दुल्ला, है ना, अब्दुल्ला। इनका चल रहा था मुकदमा इसी मुकदमे के सिलसिला में, है ना, गांधी जी जो थे वो कहाँ गए? दक्षिण अफ्रीका गए थे, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका गए। और दक्षिण अफ्रीका जब गए तो अट्ठारह सौ चौरानवे में, अट्ठारह सौ चौरानवे में वहाँ पर इन्होंने स्थापना की भारतीय नटाल कांग्रेस की। भारतीय नटाल कांग्रेस की अट्ठारह सौ चौरानवे में स्थापना की है। वहीं पर एक प्रश्न आपसे भी आ जाएगा इस पर, है ना, कि अट्ठारह सौ तिरानवे से के बाद सारी घटना हम पंद्रह के पहले चर्चा कर रहे हैं, है ना। फिर आपसे पूछेंगे उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ छः में दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी ने प्रारंभ किया है अपने सबसे पहला सत्याग्रह। तो प्रश्न आपसे तुरंत पूछेंगे कि गांधी जी ने अपना पहला सत्याग्रह कहाँ प्रारंभ किया है, तो आपको बताना है कि गांधी जी ने पहला सत्याग्रह कहाँ है। उन्नीस सौ छह में पहला सत्याग्रह, भारत की बात नहीं, भारत की बात उन्नीस सौ सत्रह में होगी, ठीक। तो इस मुकदमे की पैरवी में वहाँ गए और वहाँ पर चूँकि दक्षिण अफ्रीका जो था वो शिकार किसका था उसमें पर रंग भेद नीति, है ना, काले और गोरे की जो नीति चल रही थी, इस नीति का परिणाम निकला कि गांधी जी को वहाँ स्टेशन से बाहर फेंका गया है, है ना। कई बार प्रश्न पूछा गया है वो कौन सा ऐसा स्टेशन रहा है, तो आप बताइएगा सेंट मैरिट्जबर्ग, मैरिट्जबर्ग एक स्टेशन है, है ना, और इस स्टेशन से गांधी जी को फेंका गया है जब वो प्रिटोरिया की यात्रा कर रहे थे। कहाँ की यात्रा कर रहे थे? प्रिटोरिया की जब वो यात्रा कर रहे थे तो उस यात्रा के दौरान में उनको यहाँ से भेज दिया गया है, ठीक है। प्राप्त करेंगे दस पंद्रह मिनट में गांधी जी को खत्म करें, बाकी एक डेढ़ घंटे में भी ठीक से नहीं होगा। तो इतने सारे प्रश्नों को आप यहाँ से याद रखिएगा। बाकी गांधी जी से प्रश्न भी क्या-क्या बनते हैं उस पर बात करेंगे। उन्नीस सौ पंद्रह में नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को, ये डेट याद रखिएगा, गांधी जी भारत आए हैं। भारत आए जैसे ही अंग्रेजों ने इनको एक उपाधि दे दी है, और ये उपाधि किसकी है? कैसर हिंद की। कैसर ए हिंद की इनको उपाधि दे दी है गांधी जी को। और 9 जनवरी को क्या माना जाता है? राष्ट्रीय प्रवासी दिवस, क्योंकि गांधी जी का आगमन हुआ था तो नौ नौ जनवरी को राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाते हैं, ठीक है। तो 1915 से आपको ध्यान में रखना है कि राष्ट्रीय प्रवासी दिवस की बात है। और इसी समय 15 के बाद में गांधी जी ने, 15 के बाद में गांधी जी ने स्थापना की है साबरमती आश्रम की अहमदाबाद में, है ना। और साबरमती आश्रम आपसे प्रश्न पूछ सकते हैं इस बात के लिए, ठीक है। कंफ्यूजन है कई बार, उन्नीस सौ सोलह की हम डेट की बात कर रहे हैं कि 1916 में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। तो 1916 की अगर बात चल रही है तो आपको ध्यान में रखना है, है ना, कि साबरमती जो आश्रम है, साबरमती आश्रम और ये साबरमती आश्रम कहाँ है? तो आपको बताना अहमदाबाद में है, है ना। साबरमती कई बार इसके प्रश्न पूछा जाता है, है ना, कि साबरमती आश्रम गांधी जी से संबंधित कहाँ है, तो अहमदाबाद में। ये प्रश्न याद रखिएगा। 1917 की हम बात कर रहे हैं, आपको ध्यान में रखना है। 1917 में हुआ था चंपारण सत्याग्रह। चंपारण सत्याग्रह हुआ था। चंपारण सत्याग्रह कहाँ है? बिहार का एक जिला है, ठीक। किसके लिए हुआ था? आपको बताना है कि जो नील की खेती है, नील की खेती जो है उस समय पर तीन बटे बीस भाग पर हो रही थी। तीन बटे बीस भाग पर अंग्रेजों ने अनिवार्य कर दिया था और इसको क्या कहते थे? तीन कठिया प्रथा। क्या कहते थे? तीन कठिया प्रथा, तीन बटे बीस भाग पर। और इसी चंपारण जो सत्याग्रह था, इस चंपारण जो सत्याग्रह है वो गांधी जी का पहला भारत में क्या है ये? भारत में गांधी जी का सबसे पहला क्या है? सत्याग्रह कौन सा है? तो आप बताइएगा चंपारण में। चंपारण कहाँ पड़ता है? बिहार में। चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह में होता है, ठीक। संबंधित किससे है? नील की खेती से है। नील वही है जिसको हम लोग प्रयोग करते हैं कपड़े में, ठीक है। नील की खेती से खेत जो होते थे बंजर हो जाते थे, तो नील की खेती तीन बटे बीस भाग पर होती थी। अंग्रेजों ने अनिवार्य कर दिया था कि आपको इतने भाग पर खेती करनी ही होगी, और इससे संबंधित इस प्रथा को तीन कठिया प्रथा बोला जाता था। अच्छा, 1917 में एक प्रश्न आता है इसमें से, है ना, ठीक। अभी रेडियो ऑपरेटर का बिल्कुल पेपर हुआ है, उसमें एक प्रश्न आया हुआ है कि गांधी जी किसके बुलाने पर गए थे? तो एक किसान नेता हैं, किसान नेता हैं राजकुमार शुक्ल। किसान नेता राजकुमार जो शुक्ल हैं, इन शुक्ल के बुलाने पर, ठीक है, किसान नेता राजकुमार शुक्ल के बुलाने पर गांधी जी कहाँ गए? चंपारण गए हैं। गांधी जी चंपारण किसान नेता राजकुमार शुक्ल के बुलाने पर गए हैं। और ये चंपारण जो सत्याग्रह है भैया, ये क्या होता है? चंपारण सत्याग्रह क्या होता है? ये सफल हो जाता है, ठीक है। और जब सफल होता है तो इनको एक उपाधि मिलती है, और ये उपाधि किसकी है? उपाधि है महात्मा की। इस उपाधि को दिया किसने है? तो आप बताइए, टैगोर जी ने। टैगोर जी ने गांधी जी को महात्मा कहा है, और वो कब कहा है? जब चंपारण सत्याग्रह सफल हो गया है। एक और प्रश्न यहाँ बनता है कि आप बताइए कि गांधी जी की इस यात्रा का विरोध किस व्यक्ति ने किया है? तो आपको बताना है एन जी रंगा एक व्यक्ति है, उस व्यक्ति ने गांधी जी की इस चंपारण की जो चीज़ें रही हैं इसका उसने चंपारण सत्याग्रह का विरोध किया हुआ था, ठीक है। तो ये बात कर रहे हैं 1917 तक में कि क्या क्या मेन मेन प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं। आगे बात करते हैं हम लोग।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो सत्रह तक हमने बात कर ली, अट्ठारह की बात कर रहे हैं। अट्ठारह में आपको ये ध्यान रखना है कि क्या क्या प्रश्न आपसे हुए, दो प्रश्न आपसे पूछेंगे, है ना। एक पहला तो आपको ध्यान में रखना है, गुजरात में एक जगह है खेड़ा सत्याग्रह। खेड़ा सत्याग्रह ये बड़ा फेमस है, कई बार पूछा गया है कि खेड़ा सत्याग्रह कहाँ है, तो यहीं पर है, है ना। और ये महत्वपूर्ण में है। इसके बाद आपको बताते चलें, 1919 की जब बात हो रही है तो 1919 में एक आंदोलन है, खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन चल रहा है, भारत, भारतीय मुसलमान कर रहे हैं तुर्की के खलीफा के समर्थन में। मोहम्मद अली और शौकत अली खिलाफत आंदोलन के लिए दो व्यक्ति जुड़े हुए हैं, ध्यान रखना, मोहम्मद अली और शौकत अली दो व्यक्ति हैं। तुर्की के जो खलीफा हैं उनके समर्थन में ये प्रारंभ किया गया था खिलाफत आंदोलन। इस खिलाफत आंदोलन का जो अध्यक्ष बने थे वो गांधी जी बनाए गए थे, है ना, ताकि लोगों के बीच में हिंदू और मुसलमान के बीच जो चल रही है उसमें समरसता बनी रहे। तो आपको ये ध्यान रखना है, खिलाफत जो कमेटी थी, खिलाफत आंदोलन में जो कमेटी बनी हुई थी, इसकी जो कमेटी थी, इस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे, तो गांधी जी थे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। 1919 के बाद 1920 में से आपसे एक प्रश्न पूछेंगे कि गांधी जी ने एक आंदोलन प्रारंभ किया है, उस आंदोलन का नाम क्या है, तो आप कहिएगा असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन गांधी जी ने कब प्रारंभ किया है, तो आप बताइएगा वो 1920 में प्रारंभ किया है। गांधी जी इस कार्यक्रम को अंत कर रहे हैं, अंत मतलब समाप्ति कर रहे हैं, ठीक है। इस आंदोलन की गांधी जी ने समाप्ति कर दी है। कब की है? 1922 में चौरा चौरी का कांड हुआ है। चौरा चौरी का 1900 कांड है और इस कांड से होकर के दुखित होकर के, ठीक है, 1912 में कई बार पूछा गया है चौरी चौरा है कि चौरा चौरी है, तो आपको ध्यान रखना 1922 में चौरा चौरी कांड हुआ है और इस कांड से दुखित होकर गुस्साई जो भीड़ है उस भीड़ ने पूरा स्टेशन जला दिया है, है ना। तो गांधी जी इस बात से दुखी हुए और उन्होंने ये कहा है कि हम असहयोग जो आंदोलन चल रहा है इस असहयोग आंदोलन को हम समाप्त कर देंगे। तो एक तो ये प्रश्न आपसे बन जाएगा कि असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ हुआ, 1920 में, खत्म करने की बात हुई तो आप इसको ध्यान में रखें। 1924 की बात करेंगे तो 1924 में बेलगांव, बेलगांव पड़ता है कर्नाटक में, ठीक। इस बेलगांव में कांग्रेस के एक बार, ठीक है, या आपसे कह सकते हैं कि एक बार अध्यक्ष रहे हैं कांग्रेस के, ठीक है, एक बार किसके अध्यक्ष रहे हैं? कांग्रेस के गांधी जी एक बार अध्यक्ष रहे हैं और वो कब रहे हैं? 1924 में रहे हैं, ठीक। 1924 के बाद इसमें डेट छूट गई है, 1930 की बात कर रहे हैं, आपको ध्यान में रखना है। 1930 में गांधी जी ने दांडी सत्याग्रह, दांडी सत्याग्रह या इसी को आप नमक कह सकते हैं, है ना, नमक सत्याग्रह के रूप में जानते हैं। गांधी जी ने 1930 की बात कर रहे हैं, ठीक? कहीं कई बार एग्जैक्ट डेट पूछी जाती है तो आप ध्यान रखना 6 अप्रैल की बात कर रहे हैं। 6 अप्रैल 1930 में गांधी जी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की हुई है, ठीक? अनुयायियों की संख्या कई बार पूछी गई है, अनुयायी कितने थे तो आपको बताना 78 अनुयायियों के साथ में गांधी जी दांडी यात्रा प्रारंभ कर रहे हैं। गुजरात के एक जिला पड़ता है नवसारी, नवसारी में दांडी एक जगह पड़ती है, उस जगह पर जाते हैं और कानून बनते हैं, ठीक है। का नमक बना करके इस कानून को क्या है कहते हैं, नमक कानून तोड़ा गांधी जी ने, ठीक है। तो दांडी यात्रा गांधी जी ने कब प्रारंभ की है? 6 अप्रैल 1931 को प्रारंभ की है। अनुयायी कितने हैं? हाँ, एक प्रश्न आपसे ये बन सकता है कि गांधी जी गिरफ्तार जब हुए थे तो इस गिरफ्तार करने के बाद इसका जो नेतृत्व किया है उस एक व्यक्ति ने तैयार जिसका नाम है अब्बास, अब्बास तैयब जी, अब्बास तैयब जी, ये वो व्यक्ति हैं। गांधी जी जब दांडी यात्रा में गिरफ्तार होते हैं तो गिरफ्तार होने के बाद अब्बास तैयब जी ने इसका नेतृत्व किया हुआ था, ठीक है। बाकी दांडी यात्रा में बहुत कुछ है, है ना, बस इतनी सी आपको केवल बात करनी है। 1931 की बात करें तो आपको बात करना है गांधी जी से, गोलमेज सम्मेलन हुआ था और ये गोलमेज सम्मेलन जो था ये सेकंड नंबर पे था। दूसरा जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था वो हुआ था लंदन में। इस लंदन में गांधी जी एक जहाज़ से गए, उस जहाज़ का नाम कई बार पूछा गया है, राजपूताना एक जहाज़ है। इस S S Rajputana, S S Rajputana जहाज़ से गांधी जी गए गोलमेज सम्मेलन में। तो आपको ये ध्यान रखना है कि एक प्रश्न आपसे पूछेंगे कि गांधी जी ने किस आंदोलन में भाग, किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुआ था, दूसरा वाला लंदन में था, किस जहाज से गए थे, इससे गए थे, भाग लिया था दूसरे वाले में, ठीक। आगे बात करते हैं उन्नीस सौ, उन्नीस सौ इसकी बात चल रही है, ठीक। फिर आपसे प्रश्न पूछेंगे 1940 की बात कर रहे हैं। 1940 में गांधी जी का प्रारंभ हुआ है व्यक्तिगत सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ हुआ है। इसमें पूछा जाता है दो सत्याग्रही, है ना, तो एक सत्याग्रही का नाम आप बताइएगा विनोबा भावे हैं और एक सत्याग्रही हैं जे एल नेहरू, ठीक। तो ये 1940 की बात कर रहे हैं, गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह प्रारंभ किया है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, 1942 की बात कर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है 1942 में गांधी जी ने एक आंदोलन प्रारंभ किया है जिसे भारत छोड़ो आंदोलन कहते हैं। बंबई के बंबई के ग्वालिया टैंक मैदान से प्रारंभ हुआ है। इसी आंदोलन के दौरान आपको ध्यान में रखना है, केवल गांधी जी से संबंधित हम बात करेंगे, बाकी आंदोलन बहुत बड़ा है। आपको ध्यान रखना है, गांधी जी ने करो या मरो और अंग्रेजों भारत छोड़ो, अंग्रेजों भारत छोड़ो, ये दो क्या दिया है, ये दो नारा दिया है गांधी जी ने। तो भारत छोड़ो आंदोलन जो प्रारंभ है ना, अगर ये प्रश्न पूछा जाता है कि किसने प्रारंभ किया है, नेतृत्व रहा है गांधी जी का, लेकिन बहुत सारे लोग रहे हैं, तो अगर कभी ये हो एकमात्र गांधी जी हैं, नहीं है, ठीक, किसके नेतृत्व की बात है, तो गांधी जी की बात रही है। तो 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया है करो या मरो के दौरान, ठीक। इस समय 1942 छोड़ो की बात कर रहे हैं तो इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं, हम गांधी जी से संबंधित केवल बात कर रहे हैं, ठीक। 30 जनवरी 1948 हम आपको बता चुके हैं। अब मेन मेन अन्य क्या प्रश्न आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, ये है, एक तो पूछी जाती है विचारधारा पूछी जाती है, गुरु पूछी जाएगी, किनके गुरु कौन थे, कुछ पत्रिकाएं, ठीक, कुछ पत्रिकाएं, कुछ पुस्तक, ठीक, कुछ इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा इस बात के लिए, अगर कभी इस प्रकार होता है सर्वोदय, ठीक, सर्वोदय जो है वो गांधी जी की विचारधारा रही है, है ना, असत्य और अहिंसा गांधी जी की विचारधाराओं में शामिल रहे हैं। गुरु की बात करें तो दो गुरु हैं, एक ध्यान रखिएगा आध्यात्मिक की बात कर रहे हैं और दूसरी बात करिएगा राजनीतिक की। तो आध्यात्मिक जो गुरु हैं वो है लियो टॉलस्टॉय। लियो टॉलस्टॉय कई बार पूछा गया है कि गांधी जी किसकी रचनाओं से बड़े प्रभावित रहे हैं, लियो टॉलस्टॉय। लियो टॉलस्टॉय की एक पुस्तक थी, एक रचना इनकी रही है, इनकी एक पुस्तक रही है और इस पुस्तक का नाम है war and peace, war and peace, ध्यान रखिएगा इसके लिए, ठीक है। राजनीतिक अगर गुरु की बात कर रहे हैं तो राजनीतिक जो गुरु हैं वो गोपाल कृष्ण गोखले हैं। कई बार प्रश्न पूछा गया है कि गो गांधी जी जब वहाँ गए थे दक्षिण अफ्रीका तो इनसे मिलने यहाँ से कौन गया था, गोपाल कृष्ण गोखले गए थे, ठीक है। तो लियो टॉलस्टॉय से बड़े प्रभावित रहे हैं इनसे, ठीक। पत्रिकाओं की बात कर रहे हैं तो आपको पत्रिका जरूर ध्यान में रखनी है। हरिजन की बात कर रही है, नवजीवन पत्रिका की बात हो रही है, यंग इंडिया अगर आपसे पूछते हैं, यंग इंडिया बताइए, इसी में हिंदू है ना, अगर कभी बात होती है, ओपिनियन की बात कर रहे हैं, ओपिनियन की बात है रही है, ये दक्षिण अफ्रीका में थी, ये जरूर ध्यान रखिएगा। दक्षिण अफ्रीका की बात करें तो ये पत्रिकाएं जब पूछी जाती हैं तो इतनी सारी हैं। अगर पुस्तकों की हम बात कर रहे हैं तो एक को ध्यान में रखिएगा आप, हिंद स्वराज लिखी है गांधी जी ने, बड़ी फेमस रही है। गांधी जी ने अपनी आत्मकथा लिखी थी, इस आत्मकथा का नाम था my experiment with truth. Hindi में कहते हैं सत्य के साथ मेरा प्रयोग, सत्य के साथ मेरा प्रयोग, और इंग्लिश में कहते हैं माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ। ये किताब इनकी आत्मकथा से संबंधित रही है, गांधी जी से संबंधित है। ठीक, तो कुछ प्रश्न के रूप में है, कुछ आश्रम पूछे जाते हैं कि आप बताओ कि गांधी जी से संबंधित इनमें से कौन सा आश्रम रहा है, है ना। अनासक्ति आश्रम रहा है, अनाशक्ति का आश्रम रहा है, साबरमती आश्रम हमने बताया है। सविनय अवज्ञा आंदोलन अगर पूछते हैं तो जो दांडी यात्रा का समय रहा है, दांडी यात्रा जैसे समाप्त होगी सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो जाएगा गांधी जी का उन्नीस सौ इकतीस में, है ना। तो एक सारांश की अगर हम बात करें, बहुत सारे प्रश्न अभी भी गांधी जी से छूट रहे हैं, लेकिन एक सारांश की अगर हम बात कर रहे हैं तो गांधी जी से बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाले जो प्रश्न हैं उनको हमने कवर करने का प्रयास किया हुआ है, जन्म से लेकर मृत्यु तक के बात में। ठीक, आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं किसी अगली क्लास में। जय हिंद।